देख अभी पाइप ठीक है अभी देख यह जो पाइप यह पाइप का है सेंटर आपको दिया क्या है अपाइप इस 20 सेंटीमेटर निंदायमेटर मतलब डायमेटर है तो आपने कभी स्टेडी क्या होगा तो यह कित्ता दिया है उन्होंने 20 सेंटीमेटर ऐसे डायमेटर दिया है ओके इसमें स्टीम है कित्ता है उसका टेंपरेचर 150 डिग्री सेल्स तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूं 150 डिग्री सेल्स ऐसे विट गवरिंग आप 5 सेंटीमेटर अभी इसको कवरिंग लगा है कवरिंग कित्ते कायदे को कवरिंग चड़ा रहा हूं इसकर यह कवरिंग और वह कवरिंग को हम लोग कलरिंग कर दे देखो भी आप लोग बार के लोग शेंग और वोग कवरिंग का दामेंशन दिया उन्हें कितना ऐसे पाइसेंटीमेटर तो मुझ लोग यहाप थोड़ा कर लिख लेते हैं आप यू संधिमेट वा जा एक यहाँ यहाँ फोर वीच का वैल इस पर विचछ यहाँ पर वेलिदे आफ तुर फिर आ वह बाहर का टेंप इसरा कितना है ती इकोर डू पॉर्टी डिगरी सेंसिस ओके पाइप अब यह पाइप को मैं कम्प्रीट कर रहो देख जारो पाइप ने पाइप जैसा दिखना चाहिए है हमने पूरा फइप बनाया एठीके आपको याद हो थो पाय में हमने एल बताया था आपको ऐल इस उकोडू रहे-घोपयलन के बारे में कुछ दिया कि दर कि दर ही नहीं है तो नहीं धिय अबया इस कडिकर के अंप लो ऑन वह युनिट ठीक है अभी समस्चू जासल रा रा तो यह कितना रेडियस रहेगा तेन तो आरवन इकोल टू मैं मानता हूँ 10 cm अरवन ओके समझो भी अभी अभी मुझे आरट नी कालना है देखो अभी अच्छे से यह कितना है यह फाइव है यह फाइव है और यह कितना है 10 10 10 तो आर्टू कितना रेगा बोलो याद गाएगा क्या रवरे कितना आएगा 15 cm अरवन आया 10 आर्टू आया 15 cm अभी आप एक्जांपल पड़ो देखो आपको क्या पुछा है फाइंड टेंपरेचर हाफ वे थ्रू दर कोरी हाफ मतलब आदा किसका कवरिंग का अभी आपका कवरिंग इधर है देखो जाना देखो अभी कवरिंग मतलब इधर सेंटर आएगा आ रहा है बरबर और इसके हाफ होना चाहिए समझो जड़ा बोलो मर तो हाफ आएगा देखो जड़ा फायो का आदा मतलब कितना रहेगा 2.5 तो मैं यहाँ पर इतना बता रहा हूँ डाइमेंशन यह कितना रहेगा 12.5 cm मतलब 10 प्लस 2.5 मतलब 12.5 आया अभी हमने हीट फ्लो में लिखा है वैसे आपको लिखना होता है देखो अभी समझो जड़ा सबसे पहले गीवन क्या क्या है गीवन है आपको के कितना दिया है 0.0025 जैसे आपको हीट फ्लो में लिखना न्यूटन स्वाफ गुली में लिखते थे वैसा ही टी लिखना टी ल तो अंदर अगर देखो गे-टर टेमरेशर कितना था 150 डिगरी सेटेस्ट तब आर वन कितना था 10 सेंटीमिटर आ रहा है हीट फ्लो जो भी होता है वो सब कुछ सेंटीमिटर में होता है तो अगर आपको सेंटीमिटर देखने वाला है अब भी टी देखोगे भार का टेंपरचर कितना है 40 डिग्री सेल्सियस तब आर्टो कितना है 15 है 15 सेंटीमिटर अभी देखो जरा तीसरा अगर आप रीडियस देखो कितना है 12.5 सेंटीमिटर आपको टी निकालना है यहाँ पर समझ रहा है टी निकालना है तो नाव हम लोग सॉल करेंगे उससे पहले और एक स्टेप क्या आपको एरिया पता है एरिया हमने किया था 2 पाइ आर एल पर बीड़े तो टू लिखा पाई लिखा आर लिखा वाट आपको टैल तो ओर आपको टू पाई आर आएगा ऐसे नाव अब लोग स्वाल कर रहे है सब लोग अच्छे से देखो बाई फुरियर लॉग क्यू इक्वल टू क्या था माइनस के ए डिटेप आई डिया सब लोग द्यान दो सो क्यू इक्वल टू माइनस के लिखा ए एका फर्मुला क्या है टू पाई आर क्योंकि एल वन हो गया इंटो डी टी बाई डी आर आता ऐसा बरबर अभी निटान स्लाग फुलिंग जैसा खिटा की टर्म आन्स वन साइट टी की टर्म अधर साइड ऐसा कुछ करते थे वैसा ही देखो अभी में क्या फूरा क्यों अप्वान मैं लिख रहू टू पाई के लिख रहू ओके डियार इजर आएगा तो यह डी रैसा लिख जाएगा ब दिवाइड़ बाई टू पाई क्यों हो गया दियार मल्टिप्ला हुआ हुआ एलजस में दिवाइड बाई आ रागया इस तरह रहा है अभी ध्यान दो सब लोग तो आप लोग ऐसा लिखना अभी इसको जल्दी और समस्ता है डिटे इस एक्वाल टू अपॉन टू पाई क amp on integration करना पड़ेगा, सो integration करोगे तो हमें bracket बना दा है, limits लिखने कि लिए तो पो आप लोग T लिखना T लिखना R1 लिखना और R2 लिखना तो T कितना था 150 तो लिखा 150 T दूसरा T कितना है 40 है R1 कितना है 10 है और दूसरा है 15 पर बरे सब में value put करता हूँ सब लोग देखो minus integration of dt लिखा limit बड़े से लेकर छोटा तो यह क्या होगा 150 T या क्या होगा 40 is equal to Q upon 2 pi के integration 1 upon R into dr आ गया अभी R का limit देखो 10 से लेकर कितना होगा 15 100 देखो अभी minus integration of dt T हो जाएगा integration of dt आपको shortcut बोला है मैंने नहीं आता तो integration cut D cut का क्या होगा T सो लिखेंगे T लिमिट क्या हैगा 150 से लेकर 40 is equal to Q by 2 pi के integration 1 upon R dr क्या रहेगा log R limit बोलो 10 से लेकर 15 आया है no objection अभी अपर लिमिट अपर लिमिट रखोगे अपर लिमिट किता रहेगा 40 लोग लिमिट किता रहेगा minus 150 is equal to Q upon 2 pi के अपर लिमिट किता रहेगा log 15 minus लोग 10 आता है अभी 40 minus 150 minus 110 बरबरे minus minus plus 11 10 Q upon 2 pi के अभी ये देखू ज़रा क्या आपको ये फॉर्मुला यहाँ दे log M minus log N क्या रहता है log M by N रहता है तो बोलो क्या लिख सकता है log 15 by 10 आ सकता है अरे आया छोड़ दो equation number इसे मानलो 1 और कुछ मत करो अभी फिर से step number step number 2 दे आंदो अभी by star equation star equation मतलब ये वाला ये इसे star मानना तो जल्दी समझा रहे by star equation देखो ज़रा फिर से by star equation फिर से it is nothing but variable separable form आ रहा है and on integration हो रहा है अभी समझ दो ज़रा बहुत सारे चीज़े अलग होगी देखो ज़रा t का limit limit आएगा limit आएगा r1 और limit आएगा r3 का देखो अभी क्यों ऐसा अगर आप लोग को याद होगा Newton's law curriculum में हमने learn किया था या हमने समझा था क्या किया था सबसे पहले पहले और दूसरा लगाते थे बाद में हम लोग क्या लगाते थे दूसरा और तीसरा sequence था अभी यहाँ हम ऐसा नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते आपको समझना है logically सोच हो जड़ा देखो अगर आप ये figure देख रहे हो देखो अंदर सबसे पहले r1 कितना था 10 10 के बाद क्या आएगा 12.5 आएगा या 15 आएगा समझ रहे क्या तो sequence चोड़ना नहीं तो हमने करना क्या है पहला और पहला और दूसरा हमने लिया था और दूसरे step में करना क्या पहला और तीसरा तो याप कहा answer perfect आएगा correct आएगा ठीक है क्यों फिससे बता रहो पहला r1 कितना है 10 r2 कितना है 15 और आठीक कितना है 12.5 12.5 सो 10 के बाद क्या हैगा 12.5 आना है इसलिए हमें क्या लेना है देख उजरा p is equal to 150 degrees Celsius r1 कितना है 10 t nिकालना है r3 कितना है 12.5 आया अभी का रखेंगे उपर रखना है देखो फिर उपर रखेंगे क्या होगा देखो अभी समझो जड़ा therefore integration बोलो क्या करूँ integration माइनस बार था dt q upon 2 pi k integration 1 upon r dr limit रखना है t का सो क्या रहेगा 150 से लेकर कहा तक जाएगा t तक जाएगा अगला r का 10 से लेकर 12.5 तक जाएगा integration of dt कितना होगा t बोलो इधर क्या है माइनस 150 से लेकर t is equal to q upon 2 pi k log r limit 10 से लेकर 12.5 आ रहा है अभी देखो जड़ा माइनस अपर लिमिट क्या रहेगा t माइनस लूर लिमिट 150 is equal to q upon 2 pi k log r r कितना है 12.5 माइनस log कितना रहेगा 10 रहेगा देखो माइनस ब्रैकेट के अंदर मंटिप्लाइ करो तो कितना रहेगा माइनस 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 वालक्ती आगया माइनस माइनस प्लस 150 q by 2 pi k log m minus log n log क्या रहेगा 12.5 divided by 10 आ रहे equation number 2 अभी आपको shortcut दे रहा हूँ ज्यान में रोखो अभी करना क्या देखो जड़ा 1 divided by 2 करना तो आपका काम बहुत जल्दी आएगा देखो भी 1 divided by 2 करो अगर आप 1 को देख रहे हो देखो अच्छे से अगर आप 1 को देख रहे हो तो 1,1,10 divided by minus 3 plus 150 होगा 1 divided by 2 कर रहे न LHS को देखो तो क्या होगा 1,1,10 divided by minus 3 plus 150 हो जाएगा बरबरे is equal to देखो अभी अच्छे से क्या Q upon 2 pi के और Q upon 2 pi के cancel हो रहा है और 1 divided by 2 कर रहे तो क्या लिखा जाएगा लॉग बोलो लॉग 15 divided by 10 divided by लॉग बोलो कितना रहेगा लॉग 12.5 डिवाइड बाइट 10 आएगा बरबरे अभी यहाँ पर द्यान में रखना हमेशा जो लॉग हमें यहाँ पर लेना है वो लॉग हमारा आना चीए नेच्छल लॉग जो अभी हम लुग ले रहे वो नेच्छल नहीं होता है वो रहता है with respect to या to the base to the 10 होता है so देखो अभी कैल्सिमें डालोगे यहाँ पर लिख दे रहा हो टेक नेच्छल Rub नेच्छल लॉग मतलब पूरी वैल्ग कैल्सिमें डालोगे आप लोग तो आपको टी का वैल्लीव मिलेगा पुरा कैल्सिमें डालोगे आप लोग shift solve shift solve करोगे तो आपको answer मिलेगा 89.something मिलना चुछी आपको 89 so overall t is equal to 89.5 89.5 degrees Celsius ऐसा मिलेगा and which is the answer a long hollow pipe has an inner diameter of 10 cm diameter कितना है 10 cm inside a center हो गया अब एक साथ समझो आप लो देखो तो inner diameter आपको दिया है 10 मतलब radius कितना रहेगा r1 is equal to 5 cm होगा outer diameter of 20 cm outer है 20 मतलब radius कितना रहेगा 10 रहेगा so r2 is equal to 10 cm होगा द्यान दो the inner surface is kept at 200 degrees Celsius मतलब अंदर का temperature कितना है 200 degrees Celsius and outer surface at 50 degrees Celsius मतलब भार का कितना है 50 degrees Celsius the thermal conductivity के दिया है के कितना है 0.12 दिख दिया how much it is lost per minute बोला है मला आपको निकालना किया है q is equal to portion mark है अरे देख रहे अभी how much it is lost per minute from a portion of the pipe 20 meter long L दिया है 20 meter बरबर है अभी आगे find the temperature at distance x 7.5 cm x मतलब क्या r e r x मतलब भी r e समझना है देखो पहले r वन कितना था 5 r to कितना हो गया 10 7.5 कितर आएगा shaded में आएगा न अरे अंदर आएगा so ये कितना होगा देखो अभी ये आएगा 12.5 आएगा नई कितना है 7.5 हाँ so r3 लिख रहा हो r3 is equal to 7.5 cm हो गया अभी गीवन लिख रहे सब लोग देखो समझो जान दो जान दो जान दो l is equal to 20 meter दिया है लेकिन हमें cm में करना होता है 20 into 100 so that will be 2000 cm आ जाएगा l आता है अभी देखो समझो पहले area area क्या था 2 pi r l था बड़ बड़े so 2 लिखा pi r l कितना है अभी 2000 so it will be 4000 pi आ रहाता है अरे आ रहा है अभी condition लिखना है बोलो condition कैसे लिखोगे condition मैं आप लिख रहा हूँ टी टी और टी आपर रवर्ड रटी और रटी और रटी वोलो ती कितना है पहले 200 दिखर से साएगा तब आरवन कितना है फायू तो आरवन है फायू सेंटिमेटर टी बारका देशर 50 तो आरटी कितना दा 10 तो आरटी वोल भी 10 सेंटिमेटर आरटी कितने पर पुछा है 7.5 सेंटिमेटर तो टी क्या है कोश्चन मा रहे क्या रहे क्या देखो आरवन है फायू आरटी है तेन और आरटी है 7.5 उन्होंने दिया है ना एक्स एक्स 7.5 मतलब आर 3 7.5 चलो देखो अभी बाइ फूरियर लॉज समझे जरा Q is equal to minus के एड़ी टी बाइडिया देरफोर Q is equal to minus के लिखा एका वैल्यू 4000 पाय आर डी टी बाइडिया लास्ट एज़ामपल का कंसेप्ट है समझना चाहिए आप लोग को एक साइड लेना आप लोग को So I am writing Q बोलो अपान 4000 पाय के लिख सकते है इंटो डी आर अपान आर इस इकल डी टी बचता है अभी इनको एक वैस लिखते है माइनस डी टी इस इकल डी टी इस एकल तो Q अपान 4000 पाय के डी आर बाइ आर एक स्टेप बढ़ा दिया विच इस नदिम बड़ स्टार एक्वेशन ये को ने वेरियर्वल से ब्रेबल फॉर्म एंड और इंटेग्रेशन So integration करेंगे So integration होगा तो कैसे आएगा देखो अभी लिमिट्स लिखना हम लोग को integration के लिए सब से पहले So T है T है R1 आएगा R2 आएगा तो T कितना है 200 बाद में 50 यहाँ पर 5 यहाँ पर 10 So limit रख रहे देखो समझो Minus integration of DT 200 से लेकर 50 Is equal to Q वाला लिखते So Q upon 4000 5 के integration 5 से लेकर 10 1 by R D R Now integration of DT Is T 200 से लेकर 50 Is equal to Q upon 4000 Pi के 1 upon R का integration Log R क्या होगा 5 से लेकर 10 द्यान दो समझो Minus अपर लिमिट रहेंगे 50 Lower लिमिट रहेंगे 200 Is equal to Q upon 4000 Pi क्या आएगा अरे है बोलो Log कितना रहेगा 10 Minus Log 5 रहेगा है क्या 50 Minus 200 Minus 150 Minus Minus Plus 150 Is equal to Q upon 4000 Pi के Log M Minus Log N Log of M by N So 10 Divided by 5 Equation Number 1 दे दो आया किया तक कोई Objection है अभी आगे आगे बढ़ना पड़ेगा So आगे देखेंगे भी देखेंगे बढ़ेगे Step No.2 By Star Equation फिर से वो कुन हो रहा है Variable Severable Form And On Integration देखेंगे जरा Minus उससे पहले Limit आभी दूसरे लिमिट लिखना है आप लोगो बता है मैंने पहला और तिसरा वाल आएगा T T R1 And R3 बोलो So कितना था 200 T कुछन मांके निकालना है R1 कितना था 5 और R3 कितना है 7.5 है ना So minus Integration of DT बोलो So ये कितना रहेगा 200 से लेकर T है क्या अभी is equal to Q अपोन 2 Pi K Integration 5 से लेकर 7.5 1 by R इंटो DR हो रहा है देखो Integration of DT क्या होगा Integration of DT Will Be T Limit 200 से लेकर T यो गया Minus Q अपोन 2 Pi K Log R 5 से लेकर 7.5 समझो Minus अपर लिमिट का T Minus 200 Is equal to Q अपोन बोलो कितना रहेगा कितना था 4000 था गया एक बीटा 4000 1000 Pi के था इधर भी कितना है 4000 Pi 4000 4000 Pi K यहाँ पर है 4000 Pi K और इधर है 200 Limit So 4000 Pi K Upper limit Log कितना रहेगा 7.5 Minus 2 Limit Log 5 रहेगा फिर से Log M Minus Log N Log M By N बोलो तो क्या लिखेंगे Minus अंदर जाएगा तो कितना रहेगा T Plus 200 Is equal to Q upon 4000 Pi K बोलो Log कितना 7.5 7.5 Divided by 5 Equation Number 2 अभी क्या करना है 1 Divided by 2 समझो जरा So यह 1 है अरे 1 है हमारा और यह बाला क्या है हमारा 2 So क्या लिखा जाएगा देखो Divided कर रहे 150 Divided by बोलो Minus Minus T Plus 200 Is equal to Q upon 4000 Pi के गया Q upon 4000 Pi के गया Log उपर क्या आएगा Log of 10 Divided by 5 Divided by Log of कितना है 7.5 Divided by 5 और Calcium में डाला जाएगा Log कुन साल लेना है Natural Log LN वाला LN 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 का आपको मिलेगा Tका अंसर Tका अंसर मिलेगा 1,1,2 point something Check करेंगे Answer आता है 1,1,2 point 1,1,2 point 1,1,2 point 25 Degree Celsius 1,1,2 point 25 By equation number 1 By equation number 1 Degree 150 Is equal to Q लिखा यह 4000 है यह पाई लिखा क्या आपको याद है कि यह का value था 0,1.. 0,2,0,0, intend Dutch 14 1,1,4,0, 2,1,4,0,9,7,4,0,1,6, तो शिप्स और शिप्स वाली करना तो आंसर जंदी आएगे आपका टाइम जाएगा नहीं आएगा 163 कैलरी पर सेकंड लेगें ये कैलरी पर सेकंड में आपको पूचा किसमें कैलरी पर मिनिट में तो कैलरी पर मिनिट में करने के लिए क्या करते 163 मुल्टिप्लाइब आए 60 तो बोलो क्यों एकोट कितना 163 इंटो 60 कुछ सा वाला ये वैल्लु क्या आया हाँ बढ़ा आता है ना हाँ ठीक है बोलो सो क्यों एकोल दो 326 32993 कैलरी पर सेकंड मुल्टिप्लाइब आए 60 करो मुल्टिप्लाइब आए 60 तो वर नाइन फॉर्ट कैलरी पर मिनिट और आपको क्यों इसमें पूछ आता विच इस दा आंसर ग्वन के के बीने के दिया है के इस एक्वर डू जरो पॉइंट जरो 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 शिक्स एल इस एक्वर टू वन मीटर दिया है मतलब वो रहेगा 100 cm एरिया का फॉर्मूला होता है 2 pi r l so 2 pi r l का वैल्यू है 1000 therefore 200 200 200 pi r आ जाएगा अभी कंडिशन से t जब t 100 है तो r1 है हमारा 5 cm जब t हमारा है 30 तो r2 है 10 cm यह कंडिशन आज़ी थी यह आई है तो भूग गया अभी by Fourier law by Fourier law q is equal to minus ka dt by dr so q is equal to minus k a का value कितना है 200 pi r dt by dr देन दो therefore क्या लिकर जाएगा q upon 200 pi k dr by r is equal to minus dt वही तो वही चल रहा है देन देना चाहिए अभी minus dt q upon 200 pi k dr by r it is नहीं बड variable separable form and on and on so minus अभी उससे पहले limit लिक लेते limit क्या रहेगा t 100 t 30 r1 रहेगा 5 r2 होता है 10 so limit रख रहे जान दो minus integration of 100 से लेकर 30 dt is equal to q upon 200 pi k integration 5 से लेकर 10 1 upon r dr आता है now minus integration of dt is t 100 से लेकर 30 q upon 200 pi k log r 5 से लेकर 10 हो जाएगा अब पर limit रख होगे minus किता होगा 30 minus 100 is equal to q upon 200 pi k log 10 minus low limit log 5 same to same चल रहा है जैसे हमने दो example देखे वे से now minus 70 रहा है minus minus plus 70 q upon 200 pi k log होता है 10 by 5 हो गया ना भई आपको क्यों पूछा है अभी हर value रख देंगे हम लोग तो 70 q upon 200 pi क्या आया था 0.0006 और ये ln हो जाएगा ln 10 10 10 10 divided by 5 मतलब 2 so shift all shift all करोगे तो आपको मिलेगा q का answer q का answer किता था 0.3807 पक्का 0.3807 38.071 अभी 30 0.07 825 बहुत हो गया calorie per second अभी answer आपको पूछा calorie per hour में so q answer multiply by 60 multiply by 60 तो बताओ क्यों कितना आता है 16 into 60 3600 बोलो कितना कितना 1370 0 0.48 calorie per hour which is the answer या हुअआ गया हमे पुझ कितना लोम हो आीधा तो ठीद बताओ हो आता है झाल झाल